हाय फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका shahar cutting and stitching में। तो आज मैं आपको बेल्ट वाली सलवार की कटिंग एंड stitching बताऊंगी। ये मेरे पास ढाई मीटर फैब्रिक है। तो मेरे पार्ट की जो चौड़ाई वो नौ इंच है, उसमें एक इंच हमने और ऐड किया तो हो गया दस इंच। तो हम दस दस इंच पर मार्किंग करेंगे, पूरे पर ऐसे मार्किंग करते चले जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसको बिल्कुल सीधा कर देंगे इंच टेप की मदद से और निशान चौक से निशान अच्छे से लगा देंगे सीधे सीधे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपनी लंबाई बताती हूँ। लंबाई मेरी छत्तीस इंच, तो हमें उसमें चार इंच और प्लस करना है तो हो गया चालीस इंच। तो चालीस में से हमें आठ इंच बेल्ट के लिए निकालना है, तो हमारा टोटल बचता है बत्तीस इंच। तो अब हमें बत्तीस इंच पर निशान लगाना है और उसके बाद दस इंच हमें आसन के निशान लिए निशान लगाना है। हमें लगाना तो था आठ इंच पर, तो मैं उसमें दो इंच और ऐड कर रही हूँ क्योंकि वहाँ से मैं बिल्कुल सीधा कट करूँगी, जो आप बाद में देखोगे वीडियो में। तो फ्रेंड्स, ये मैंने ढाई इंच कली के लिए निशान लगा लिया है। दूसरी साइड पर भी हम निशान लगा लेंगे, दस इंच आसन का और ढाई इंच कली का। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब कली को हम बिल्कुल तिरछा मिला लेंगे, एक कली से दूसरी कली तक। ये देख फ्रेंड्स, चौक की मदद से और इंच टेप को अच्छे से पकड़ें। और ये देख फ्रेंड्स, अब हमें आठ इंच पर मार्किंग करना है और इसे बिल्कुल ऐसे तिरछा मिला लेना है। इससे क्या हमारा आसन बिल्कुल सीधा हो जाता है। जो कली के साइड से कटता है वो अच्छा नहीं लगता और उससे सलवार अच्छे से नहीं बैठती। ये हमारी दो दो कलियाँ हो चुकी हैं फ्रेंड्स, ये देखिए। और ये हमारा पार्ट है। अब हमें इसको कटिंग कर देना है क्योंकि ये यहाँ से ज्वाइंट था, हमने इसको पलटा था। ये दो भाग हैं हमारे। ये देख फ्रेंड्स, ये कट चुके हैं। अब हमें पार्ट की भी कटिंग कर देनी है। ये देख फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारा ढाई मीटर फैब्रिक है। आप भी इस तरह से ढाई मीटर फैब्रिक से अपने लिए सलवार बना सकते हैं अपने मेजरमेंट के हिसाब से। आप बेल्ट वाली सलवार में चार इंच प्लस करिए, अगर आप सिंपल सलवार बना रहे हैं तो उसमें आप तीन इंच प्लस करिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम इसको तिरछे में काट देंगे फ्रेंड्स। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए फ्रेंड्स। ये देखिए, ये मेरे जो पहुँचे की चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच है, इसलिए मैंने टेन इंच ले लिया था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हम आसन का आठ इंच निशान लगा देंगे और इसको भी ऐसे तिरछा मिला देंगे और ये हमारा जो तिकोना कपड़ा निकलता है ये एक्स्ट्रा में निकल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कितना अच्छा हमारा आसन स्ट्रेट हो गया है। और वहाँ से भी हम इसे कट कर देंगे और जो बाकी का हमारा फैब्रिक बचता है उससे हम अपने बेल्ट बना लेंगे फ्रेंड्स। हमें बेल्ट आठ इंच लंबाई में चाहिए और चौड़ाई मैं आपको बताऊंगी अभी। ये देख फ्रेंड्स, ये मेरी दो दो कलियाँ हो चुकी हैं और ये हमारा पार्ट है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें पार्ट को नापेंगे अब। तो हमारी लंबाई बत्तीस इंच थी, आठ इंच बेल्ट की निकाल लिया था। बत्तीस इंच पर निशान लगाकर इसकी भी कटिंग कर लेंगे हम अच्छे से और इसको बिल्कुल सीधा कर देंगे। तो ये जो हमारा फैब्रिक निकला है, इसको हम पहुँचे बनाने में ले लेंगे फ्रेंड्स। अगर आपको कम पड़ता है ये कपड़ा तो आप इसी कलर में दूसरा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी बिल्कुल फिक्स आ रही है आठ इंच लंबाई में बेल्ट। और मैं जहाँ पर अपनी सलवार बांधती हूँ, वहाँ से मेरा उन्नीस इंच आया है, यानी उन्नीस का डबल करते हैं तो अड़तीस हुआ। अड़तीस में हमें छः इंच और प्लस करना है तो ये हो गया हमारा चौवालीस इंच। चौवालीस का आधा होता है बयालीस इंच। तो हमें बयालीस इंच पर निशान लगाकर मोड़ देना, आधा इंच फोल्डिंग के लिए ले लेना है फ्रेंड्स, जो सिलाइयों में जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बेल्ट है। ये देखिए हमारे ढाई मीटर कपड़े से कटिंग हो चुकी है फ्रेंड्स।